जय हिंद फ्रेंड्स, आज दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं Railway Group D की वैकेंसी के बारे में। दोस्तों जैसा आप सभी को पता है कि रेलवे ने अपना ऑफिशियल कैलेंडर जारी कर दिया है, जिसमें दोस्तों आपकी आरआरबी की दोस्तों लोको पायलट की सबसे पहले वैकेंसी आप जिसके फॉर्म भरे जा रहे हैं, उसके बाद दोस्तों आपको टेक्नीशियन देखने को मिलने वाली है और दोस्तों उसके बाद आपको मिलने वाली है देखने के लिए एनटीपीसी और उसके बाद आपको group d vacancy इसमें देखने को मिलने वाली है। अगर इस साल में दोस्तों हम लोग बात करते हैं तो लगभग दोस्तों रेलवे विभाग में पांच अच्छी वैकेंसीज निकल कर आएंगी और इसमें जो सबसे ज्यादा बच्चा वेट करता है वो वेट करता है दोस्तों आपकी Railway Group D की वैकेंसी के लिए। तो Railway Group D का दोस्तों आज एकदम संपूर्ण वीडियो है, इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना आप सभी लोग। पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको देने वाला हूं। क्या आपकी एलिजिबिलिटी है, क्या आपका एज का क्राइटेरिया है, क्या सिलेबस होता है, क्या फिजिकल होता है, सब कुछ डिटेल में बताऊंगा। आपको सैलरी भी बताऊंगा और एक ग्रुप डी में सिलेक्टेड कैंडिडेट हैं उनका इंटरव्यू भी दोस्तों मैंने कमेंट बॉक्स में डाल दिया है, उस इंटरव्यू को देख लीजिएगा। आपको सब कुछ दोस्तों डिटेल में क्लियर हो जाएगा कि एसएससी जीडी में जितनी भी आपकी ये पोस्ट होती हैं उन सब पोस्ट पर आपको काम क्या करना होता है वो उस एक इंटरव्यू से आपको जानने को मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि आपकी टोटल पोस्ट आपको कितनी देखने को मिलेंगी आपके Railway Group D vacancy के ऊपर। तो Railway Group D में दोस्तों आपको जो वैकेंसी है वो 20 से लेकर आपको लगभग 25,000 वैकेंसी देखने को मिलेंगी। जैसा पहले अगर हम लोग बात करते हैं तो लगभग 1 लाख दोस्तों वैकेंसी और लगभग दोस्तों 1 करोड़ से ऊपर दोस्तों इसमें फॉर्म भी अप्लाई हुए थे। लेकिन इस बार आप सभी को पता है कि रेलवे ने कहा है कि हम हर साल वैकेंसीज निकालेंगे और ऐसे में दोस्तों वैकेंसीज की संख्या फिर कम हो जाएगी। वन बाई फोर्थ ही दोस्तों समझो आपको वैकेंसीज देखने को मिलेंगी जैसे पहले वैकेंसी आती थी। लेकिन मैं कहूंगा ये एक तरीके से सही है, लेकिन इस बार जो वैकेंसीज थी लोको पायलट की वो बढ़ना चाहिए थी कायदे में, ठीक है, वहां पर वैकेंसीज बढ़ना जरूरी है। लेकिन अगर हम लोग देखते हैं सर, अगर हर साल इतनी वैकेंसीज आएंगी 25,000 तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन इस साल आने के बाद ऐसा ना हो फिर वैकेंसी ना आए तो फिर दोस्तों वो दिक्कत है, वहां पर फिर परेशानी हो सकती है। तो सबसे पहले टोटल पोस्ट आपकी आएंगी 20,000 से लेकर 25,000, इससे ज्यादा मुझे नहीं लगता कि वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी Railway Group D एग्जाम में, ठीक है। एलिजिबिलिटी की अगर मैं बात करता हूं दोस्तों तो टेंथ पास पर दोस्तों आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। देखिए दो कंडीशन यहां पर हैं आपकी एलिजिबिलिटी के लिए। काफी लोग दोस्तों ये भी कह रहे हैं कि इसमें आईटीआई भी दोस्तों कंफर्म कर दिया गया है, इसके ऊपर भी दोस्तों मैं अभी बात करूंगा, यहां पर क्वेश्चन मार्क बनाकर मैं चल रहा हूं, ठीक है। इसके ऊपर डिटेल में हम लोग अभी बात करेंगे, क्लियर है। तो उसके बाद दोस्तों हम लोग देखते हैं कि कितने साल के लोग हैं जो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। देखिए एज की अगर मैं बात करता हूं 18 से 33 साल में आप सभी लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ओबीसी को दोस्तों 3 साल की छूट मिलती है, एससी एसटी को दोस्तों आपकी 5 साल की छूट इसमें देखने को मिलती है आपके Railway Group D के एग्जाम में। अगर मैं बात करता हूं दोस्तों कब से इसका फॉर्म अप्लाई होगा तो अक्टूबर 2024 से इसका फॉर्म अप्लाई होगा। ये रेलवे की ऑफिशियल वेबसाइट पर भी आपका आ चुका है, ठीक है। बाकी बात करते हैं सर हम लोग फीस कितनी कितनी लगेगी। General candidate, OBC candidate, EWS candidate के लिए पांच सौ रुपये दोस्तों फीस लगने वाली है। वहीं पर एससी, एसटी और फीमेल कैंडिडेट के लिए ढाई सौ रुपये दोस्तों फीस लगेगी। इन 500 में से लगभग 300 रुपए के आसपास दोस्तों आपके जो है आपके बैंक अकाउंट में वापस भी आ जाते हैं, ठीक है, एग्जाम देने के बाद में। सर अब बात करते हैं कि सर हमारा सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, किन किन चरणों से हमें दोस्तों इस एग्जाम के लिए गुजरना पड़ेगा। तो सबसे पहले दोस्तों आपका होगा सीबीटी, कंप्यूटर बेस्ड आपका एग्जाम होता है रेलवे का। उसके बाद दोस्तों होगा आपका फिजिकल, उस पर भी बात करूंगा डिटेल में क्या फिजिकल है दोस्तों। उसके बाद होगा आपका मेडिकल और फिर होगा आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। ये दोस्तों आपका है सिलेक्शन का प्रोसेस, किस किस चरणों से हमें होकर गुजरना पड़ेगा, ठीक है। बात करते हैं सर कौन कौन सी पोस्ट पर इसमें दो हमें फॉर्म भरना है या कौन कौन सी पोस्ट हमें आपको ग्रुप डी में देखने को मिलेगी। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर देखिए लिखा है ट्रैकमैन, ठीक है, ये एक बहुत फेमस जॉब है आपकी Railway Group D की, ट्रैकमैन की। कौन सी जॉब बढ़िया है दोस्तों वो भी बताऊंगा, ठीक है। गैंगमैन की दोस्तों एक जॉब है आपकी, केबिन मैन की दोस्तों जॉब है, हेल्पर की दोस्तों जॉब आती है आपकी, पियोन की जॉब आती है दोस्तों। पियोन का मतलब सर आपका वही एक तरीके से जैसे आपके ऊपर कोई मान लीजिए स्टेशन मास्टर है, ठीक है, या फिर कोई मान लीजिए और कोई है दोस्तों ऑफिशियल वर्क वाला जो आपसे ऊपर पोस्ट पर है, तो उसकी दोस्तों आप हेल्प करेंगे एक तरीके से, ठीक है। कोई चीज मांगेगा आपसे, कोई फाइल मांगी या कुछ मांगा उसने, तो आप वो चीजें प्रोवाइड करवाएंगे। या फिर एक तरीके से मैं अगर दूसरे तरीके से कहूंगा तो आपको अच्छा नहीं लगेगा। आप ये मानकर चलिए कि यहाँ पर आपको जो भी आपके ऑफिशियल वर्क होगा वो दोस्तों आपको देखना पड़ेगा। जैसे बैंक वगैरह में आप देखते होंगे, ठीक है, कोई कहता है कि फॉर्म ले आओ तो फॉर्म दे रहे हैं, कोई कह रहा है कुछ ले आओ तो कुछ दे रहे हैं। तो एक प्रकार से इस प्रकार की दोस्तों जॉब होगी। सैलरी भी आपको बताऊंगा। सबसे बढ़िया जॉब दोस्तों असिस्टेंट, असेसमेंट आपका पॉइंटमैन, ठीक है। पॉइंटमैन की दोस्तों बहुत शानदार नौकरी है। कोई ट्रेन आई है उसे झंडी दिखानी है, टॉर्च दिखानी है, बढ़िया एकदम बेहतरीन जॉब, सबसे बढ़िया आपको कौन सी है, पॉइंटमैन की है, ठीक है। बात करेंगे और जिनका इंटरव्यू है वो दोस्तों पॉइंटमैन में ही है, ठीक है। तो आप सभी लोग वीडियो जाकर देख लेना, ठीक है, कमेंट में है। उसके बाद हॉस्पिटल अटेंडेंट और डिपोट स्टोर, ये दोस्तों आपकी क्या है, जॉब है। इसके अलावा भी एक दो पोस्ट हैं, वो भी दोस्तों आप सभी लोग देख लेना। अब बात करते हैं दोस्तों सिलेबस इसका क्या है सीबीटी का। तो यहाँ पर दोस्तों साइंस आती है 25 क्वेश्चन। साइंस का रेलवे एग्जाम में हमेशा दोस्तों महत्व रहता है और रहेगा भी, ठीक है। साइंस में दोस्तों फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी सभी दोस्तों आपसे पूछा जाएगा। मैथमेटिक्स आपसे पूछी जाएगी 25 क्वेश्चन, आपसे रीजनिंग के पूछे जाएंगे 30 question, general awareness current affair के पूछे जाएंगे 20 क्वेश्चन। तो ये ओवरऑल अगर मैं देखता हूं दोस्तों कितने हो जाते हैं, 100 क्वेश्चन आपके यहाँ पर हो जाते हैं। 100 मार्क का समय, 100 मार्क की परीक्षा होती है और 90 मिनट का आपको समय मिलेगा। नेगेटिव मार्किंग इसमें दोस्तों कितनी होती है, वन बाई थर्ड की, ठीक है। नेगेटिव मार्किंग सर कितने की होती है, वन बाई थर्ड की आपकी इसमें नेगेटिव मार्किंग आपको देखने को मिलेगी आपके ग्रुप डी एग्जाम में। तो ये हो गया आपका सीबीटी का सिलेबस, ये हो गया दोस्तों 100 क्वेश्चन 100 मार्क 90 मिनट का समय, ये नेगेटिव मार्किंग हुई वन बाई थर्ड की। अब दोस्तों हम बात करते हैं कि सर हमारा सीबीटी क्लियर हुआ, उसके बाद दोस्तों होगा हमारा सर क्या चीज, फिजिकल। तो अब दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं फिजिकल की तरफ। तो फिजिकल में दोस्तों यहाँ पर देखिए ये मेल कैंडिडेट का फिजिकल लिखा है मैंने, ठीक है, ये किसका है सर? ये मेल कैंडिडेट का फिजिकल है। तो यहाँ पर आपको माननी है 100 मीटर दो मिनट में, ठीक है, 100 मीटर दो मिनट में आपको 35 किलो वेट लेकर, ठीक है, आपको 35 किलो वजन दिया जाएगा। उस वजन को लेकर आपको 100 मीटर जो है दो मिनट में दोस्तों चलना होगा, जैसा भागना होगा, जैसा आप कर सकते हैं वैसा आप यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों दौड़ होगी एक किलोमीटर की, जिसके लिए आपको चार मिनट पंद्रह सेकंड का समय मिलेगा लड़कों को। एक किलोमीटर की दौड़ होगी, चार मिनट पंद्रह सेकंड का समय आपको इसमें मिलेगा। बात करते हैं हम सभी लोग फीमेल के बारे में कि फीमेल का फिजिकल कैसे होगा। तो इनको भी सौ मीटर रेस मारनी है दो मिनट में, ठीक है, बीस किलो वजन लेकर, या चल लो या थोड़ा सा तेज चल लो, जैसा आपकी इच्छा हो। बीस किलो वजन लेकर दोस्तों आपको चलना है सौ मीटर दो मिनट में, क्लियर है। उसके बाद रनिंग लड़कियों की भी होगी, एक किलोमीटर की लड़कियों की रनिंग होगी, टाइम बढ़ जाएगा पांच मिनट चालीस सेकंड यहाँ पर लड़कियों का समय आपका हो जाता है, ठीक है। तो ये दोस्तों आपका क्या हुआ, फिजिकल हुआ फीमेल का, ये मेल का हो गया। सीबीटी मैंने बताया, साइंस के 25 क्वेश्चन, मैथ के 25 क्वेश्चन, रीजनिंग के 30 question, general awareness, current affair के 20 क्वेश्चन, 100 क्वेश्चन, 100 मार्क, 90 मिनट का समय, नेगेटिव मार्किंग वन बाई थर्ड, ठीक है। देखिए बात करता हूं मैं ये यहाँ पर टेंथ के साथ आईटीआई। देखिए पिछली बार जब ये वैकेंसी आई थी लगभग दोस्तों आपकी 2019, ठीक है, तब दोस्तों यहाँ पर आईटीआई ये लोग मांग रहे थे, लेकिन बच्चों ने उसका विरोध किया और यहाँ पर ये भर्ती हुई टेंथ पास पर, ठीक है। लेकिन इस बार शुरू से ही दोस्तों सुनने में आ रहा है कि इस बार से आपका आईटीआई हो सकता है, ठीक है, चांस है आपके आईटीआई होने के कि आपका आईटीआई यहाँ पर कंपलसरी कर दिया जाए, ठीक है। ये कन्फर्म नहीं हूँ सौ परसेंट, लेकिन जो मुझे सुनने में आया है, जो मुझे लगा है, वही दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ। टेंथ पास के साथ में हो सकता है दोस्तों कि इस बार आईटीआई हो जाए। ये कोई हंड्रेड परसेंट बात नहीं है, पत्थर की लकीर नहीं है, मैंने बोल दिया तो ऐसा ही हो, लेकिन लग रहा है कि इस बार हो सकता है कि आईटीआई दोस्तों आपका कंपलसरी हो जाए, तो उसमें दोस्तों दिक्कत नहीं लेंगे। टेंथ पास पर आईटीआई किन किन वैकेंसीज में मांगा है वो भी दोस्तों महत्व रहेगा कि किस किस वैकेंसी के लिए आईटीआई कंपलसरी होगा, ठीक है। तो ये दोस्तों पूरी डिटेल थी, age criteria, relaxation, apply date अक्टूबर से दोस्तों इसमें फॉर्म अप्लाई हो जाएंगे। और इस साल दोस्तों बहुत सारी वैकेंसीज हैं जो रेलवे में आपको देखने को मिलेंगी, एसएससी में दोस्तों आपको देखने को मिलेंगी वैकेंसीज, और यूपी के विभाग में भी दोस्तों आपको लेखपाल की वैकेंसी, वीडियो की वैकेंसी फिर से दोस्तों देखने को मिलेगी। आज के न्यूज़पेपर में भी आई है, उस पर भी दोस्तों एक डिटेल वीडियो में बना दूंगा, ठीक है। फिलहाल आपके लिए ये जानकारी थी Railway Group D की। दोस्तों आप लोग अगर किसी और प्रकार की भी कैसी भी जानकारी चाहते हैं तो कमेंट में जरूर बता दिया करें, आपके लिए वीडियो में जरूर एकदम डेडिकेटेड बना दिया करूंगा, ठीक है। बाकी ऐसी ही वीडियोस, इंफॉर्मेटिव वीडियोस, गवर्नमेंट से जुड़ी हुई वीडियोस आप सभी लोगों के लिए लेकर आता रहता हूं, तो चैनल को आप सभी लोग सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। वीडियो को अच्छी लगी हो तो लाइक कर देंगे, बाकी सभी दोस्तों में शेयर जरूर कर देना। आप चाहें लाइक करें या ना करें, लेकिन वीडियो को शेयर सभी दोस्तों में एक बार जरूर कर देंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।